सरकार खुछ स्विकार करती है, इसकीम ठीक नहीं है, तभी वो अपनी अपनी सरकारों से कह रहे हैं कि अगनी वीर वाले जो लौट करके आएंगे, उन्हें कोटा दीजिए, आप नौकरी दीजिए, सवापती मौदया मैं बैठ जाता हूँ, आप खड़े हो करे कह दिए अग अगर ये बात, ये जो बात, ये आप कह रहे हो, तो आपको जरुवत क्यों पड़ रही है, आपको उत्तर पुदेश में और प्रदेशों में कोटा देना पड़ रहा है, तभी गयो इस मिलिटी स्कूल में, मैं खुद मिलिटी स्कूल का पड़ा हूँ, और आप परम्भी मैं आपके सामने कहना जाता हूँ, ये तो केवल मिल्टी स्कूल के है, मैं आज भी टेरिकोलर आर्मी के 124 इसक रेजिमेंट में, कैप्टन के रांग पे अपनी सिभाई दे रहा हूँ, अकिले जी, केवल ग्यानमत बाटी है, रहु गांदी जी के साथ आपकर, अब वहें जाता है, शायद मंती जी नहीं रहे, इसलिए तकली परिशानी जादा है, क्या ये स्कीम नौजमान को पक्की नौकी दिलाएगी, क्या इन स्कीम से 5,000 रुपे दे कर कि आप नौजमान का भविस्य बनाना चाहते हैं, आप क्या दे रहे हैं आप, और मुझे तो ये लगता है, कि ये जो वर्क फोर्स आप बना रहे हैं, ट्रेणिंग दे कर कि सरकार के पैसे से, अंतो गत्वा, इनको भी एक्स्प्रोइट वही लोग करेंगे उद्यूग पती, अखिरकार जब इतनी टेक्निकल, इतनी ट्रेंड फोर्स होगी, तो आप ये मुझे बताईए कि उसक कि भविश से क्या होगा, अगर इतने बड़े पैमाने पे आप ट्रेणिंग करा रहे हों, सरकार का बजट उसमें कर चो रहा है, तो सवा पती मौदयग उनकभवे से क्या होगा, और जो अगनी भीर वाली नोकरी है, सवा पती मौदया कोई भी नजमान जो फोर्स के लिए त्यारी करता है वो कभी सुईकार नहीं कर सकता है जब पहली बार ये स्कीम आई थी अगनी बीर उस समय बड़े बड़े उद्योग पतियों से ट्वीट कर आए गया था कि अगनी बीर से अच्छी कोई योजना नहीं है इनको हम नौक ली दे देंगे हम अपने आ रख लेंगे और शायद सरकार में बैठे लोगों को ये बात याद होगी क्योंकि सरकार खुश स्विकार करती है इस स्कीम ठीक नहीं है तभी वो अपनी अपनी सरकारों से कह रहे हैं कि अगनी बीर वाले जो लौट करके आएंगे उन्हें कोटा दीजिए आप नौक ली दीजिए सवापती महोदया सवापती महोदया मैं बैठ जाता हूँ आप खड़े होकर के कह दिए अगनी बीर वेवस्ता अच्छी है तो हिमाचर परदेश से जिसने पहला परमवीर चक्रवजेता मेजर सोमनाथ शर्मा दिये कारगिल के यूद में सबसे जादा शहीद होने वाले हिमाचर परदेश के वीर नौजवान थे चार परमीर चक्रवजेता हुए उसमें से दो कैप्टन विक्रम बत्रा और सुबधार संजेक कुमार हिमाचर परदेश से हुए और मैं कहता हूँ जी हा जो लंबे समय से मांग थी वान रैंक वान पैंचन की किसी सरकार ने पूरी नी की वो नरेंदर मोटी जी की सरकार ने यहां पर पूरी की है और मैं एक बात और कहता हूँ अखिले श्यादव ची सुनने, अगनी वीर में 100% इंप्लाइमेंट की गरंटी है और रहेगी. माने निसेदा साथ, अपनी बात करें. जो मैंने बहुत चोटा सवाल पूछा था. मैं दूसरी बात कहता हूँ. अगर ये बात, ये जो बात ये आप कह रहे हो, तो आपको जरूवत क्यों पढ़ रही कि आपको उत्तव पदेश में और पदेशों में कोठा देना पढ़ रहा है 10%? सवापती महुदेया, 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 जानते हैं आप कहा हैं, कभी गयो समय ते स्कूल में, मैं खुद मिलीटी स्कूल का पड़ा हूं, और आप परमभी छुक्री की बात कर रहें हो, तो हम भी तमाम नाम गिना सकते हैं, तो ते इसमें भी जब आपको पड़ा हूं, आपके सामने कहना जाता हूं, ये तो केवल मि आज भी टेरिकोलर आर्मी के 124 सिक रेजिमेंट में कैप्टन के रांग पर अपनी सिभाई दे रहा हूँ अखिले जी के वल ग्यान मत मांडिये रहू गांदी जी के साथ आपर अब वहाँ बिलाने का जूट बोले जी आप वाज़त पर गई माने निये सदसे से मैं आगरा कर रही हूँ आप अपनी बजट पर चट्टा करें और भी आपका समझ भूरा हो गया है सवापती मौदया मैं इसलिए नहीं कह रहा मैं क्या बात कहना चाहता हूँ शायद मंतिय जी नहीं रहे इसलिए तकली परिशानी ज़्यादा है हमारा दर्द नहीं समझोगे हम आपका दर्द चेहरे से पड़ते हैं आजा दर्द में बताता हूँ दर्द में बताता हूँ दर्द में बताता हूं दर्द बात पहुंचेगी कर नहीं पहुंचेगी सभापती महद्या उत्तर प्रदेश से जब से हारे हैं तब से कोई नमस्कार नहीं कर रहा है तकलीव वह है आपको वो वीडियो हमने देखा है कि कोई किसी को नमस्कार नहीं कर रहा है, कोई किसी को देख नहीं रहा है और जो अपने आपको बहुत ताकतवर कहते थे, बहुत ताकतवर कहते थे अपने आपको जिसने हराया उसको नहीं हटा पा रहे हैं अब बात समझ में निया जिसने हराया उसको नहीं हटा पारें और अगर सभाती महोटिया अग्नीबीर वेजस्तार शॉइकार नहीं कर सकते हैं चब भी आम सब्सक्रामे आएंगे, साल दो साल, ये ये चलने वाली सरकार नहीं है, गिरने वाली सरकार है, याद रखना है मानिने सरस्थ और देखिए ही, आप क्यों नहीं समझ रहे हो, साइकल हमारा चुनाओ चुने, साइकल ही आपको सरकार चल वा रही है, जिस दिन साइकल हट गई, आप कहां बेठे मिलोगे और दूसरे हमारे साथी हैं, जो हमें लेकर के यहां लाएती मारे ने सरस्थे में आगरा कर रही हूँ, कंप्लिट करिए